इंडिया की सबसे बड़ी ग्रुप ऑफ कंपनी में से एक ग्रुप का फाइनली ipo आने जा रहा है और अब सबसे बड़ी ग्रुप ऑफ कंपनी में से एक हो और इसका ipo का साइज छोटा हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। इसलिए कंपनी का ipo 7 लाख करोड़ से 8 लाख करोड़ तक के वैल्यूएशन का होगा, यानी ipo साइज 55,000 करोड़ के आसपास का होगा। तो इंडिया के हिस्ट्री का सबसे बिगेस्ट ipo हुआ, क्योंकि एलआईसी 21,000 करोड़ का ipo था। तो ये तो धमाका है। तो किसकी बात कर रहा हूं, जल्दी से कमेंट में बता दीजिए, क्योंकि मार्केट में हलचल दिख चुकी है, शेयर में रैली होने लग गई है, पकड़ा पकड़ी चालू है। मजे की चीज क्या, ipo लिस्ट नहीं हुआ बट आजू बाजू की स्टॉक दौड़ने लग गए। क्यों दौड़ने लग गए, यही तो जानने वाली बात है। कहीं मौका तो है। आज शिवरात्रि है तो सबसे पहले हैप्पी शिवरात्रि। भोले बाबा का आशीर्वाद आप सब पर, आपके पूरे परिवार पर भरपूर बना रहे। और शिवरात्रि के अवसर पर 10 मार्च से जो हमारी स्टॉक मार्केट क्लास शुरू हो रही है, उसमें एक प्यारा सा बहुत अच्छा offer nine seven zero eight zero nine four three two one पे आप कॉल करके हमारी टीम से जरूर जानें क्या है ऑफर, जहां पर आप सीखने के बाद खुद से स्टॉक सेलेक्ट करके सेकंड अर्निंग कर सकते हैं। नुकसान को करिए बंद प्रभु, कब तक करिएगा नुकसान टिप्स के पीछे, फ्री टिप्स, Telegram ये वो के पीछे हर आदमी के खून पसीने की कमाई है। अगर शुरुआत में ही सीख कर काम करेंगे तो जिंदगी भर कमाएंगे, लेकिन अगर पैसा डूब जाएगा और उसके बाद समझ आएगी कि मुझे सीखना जरूरी है तो पैसे कहां से लाओगे ट्रेडिंग के लिए। सेबी का भी डेटा कहता है 10 में 9 लोग लॉस में है, उसके बाद भी सीखने से क्यों डरते हो भैया। क्लास एकदम बच्चों की तरह होती है, हिंदी में मोबाइल पे ले सकते हो, आपको एक टीचर देते हैं, हैंड होल्डिंग सपोर्ट मिलता है, रिवीजन सेशन मिलता है, स्टडी मटेरियल मिलता है। फिर डर काहे का, बिंदास ज्वाइन करो, जिससे इंट्राडे, स्विंग, पोजिशनल सब कुछ कर सकते हो। कैश मन, फ्यूचर, ऑप्शन, जहां मन। हमारे काम का सबूत आपके सामने है। देखो Telegram आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहा है ना, Tata chemical, Pidilite, Tata consumer, ये सब सब Telegram में बताया ना केस स्टडी के तौर पे, सारे फट गए ना। तो ये केस स्टडी कैसे पकड़ी, यही है स्टॉक सिलेक्शन की पावर जो हम आपको 10 मार्च की क्लास में सिखाने वाले हैं। तो मौका ना जाए, अभी का भी सीट बुक कीजिए, स्टडी मटेरियल लीजिए, पढ़ना शुरू कीजिए। जहां पर हमारी और आपकी मुलाकात होगी तो हम आपको सिखाएंगे कैसे करते हैं ट्रेडिंग। हम बात कर रहे हैं टाटा ग्रुप की। टाटा ग्रुप में सबसे बड़ी कंपनी है tata sons, जो एक सीआईसी है, यानी कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी। तो सवाल यह है कि अब ipo क्यों आ रहा है, क्या जरूरत पड़ गई? तो भैया रीजन जान लीजिए, क्योंकि तभी तो बिना ipo आए आप कहां से पैसा कमा सकते हैं वो हम बता पाएंगे। सितंबर 2022 में आरबीआई ने एक अपर लेयर एनबीएफसी की लिस्ट निकाली थी जो आपके स्क्रीन पर दिख रही है, जिसमें अगर देखें तो मोस्ट ऑफ कंपनी लिस्टेड है। आरबीआई के रेगुलेशन के हिसाब से नोटिफिकेशन जारी होने के तीन साल के अंदर कंपनी को मार्केट में लिस्ट होना पड़ता है। तो tata sons के लिस्ट होने में अभी डेढ़ साल बचा हुआ है, यानी डेढ़ साल में कभी भी आ सकता है। तो अब सवाल होगा, अरे भैया डेढ़ साल के बाद आ रहा है, अभी क्यों? अब देखिए यहीं आती है असली लर्निंग की बात, जहां पे बड़े प्लेयर तो चालू भी हो गए। अब tata sons में अभी पैसे नहीं लगा सकते, लेकिन क्या आपने सोचा है कोई ऐसा तरीका हो कि हम अभी से उसमें इन्वेस्ट कर सकें? तो वीडियो में हम इसी बारे में बताने वाले हैं, अल्टरनेट तरीके के बारे में, जहां पर आप एक अच्छे वैल्यूएशन पर एंट्री कर सकते हो। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। बट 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 ये है सिक्के का पहला पहलू। सिक्के का दूसरा पहलू भी दिखाएंगे जो एक रियल बिग आई ओपनर होगा, और वीडियो के लास्ट में मैं प्रॉमिस करता हूं कि आप कहेंगे ये हुई भाई वाली बात, बशर्ते आप अगर लास्ट तक देख सके तो। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि इतना डेटा देखते हैं तब फिल्टर करके 10 मिनट की वीडियो बनाते हैं, तो भैया 10,000 लाइक तो बनता ही बनता है। देखिए ipo में tata sons का वैल्यूएशन जो है सात से आठ लाख करोड़ का माना जा रहा है, और मेजर शेयर होल्डिंग की बात करें तो जो लिस्टेड कंपनियां हैं उनमें से टॉप फाइव ऐसी कंपनी है जिनकी मेजर शेयर होल्डिंग है और आपके स्क्रीन पर दिख भी रही है। उसका एक्सेल सीट मैंने बनाया है, बट हम बात कर लेते हैं कि भैया Tata Power का जो है ना स्टेक है 1.65% का, इंडियन होटल का 1.11% का, टाटा केमिकल का 2.53% का, टाटा स्टील का 3.06% का और टाटा मोटर का 3.06% का। और यही कारण है कि Tata chemical, Tata steel, Tata motor, Tata power जैसे शेयर में आप दनादन रैली देख रहे हो, बट टाटा केमिकल में ज्यादा देख रहे हो। वहां पर एक और छुपा हुआ राज है, वो छुपा हुआ राज ये है कि एक और ऐसा शेयर है जिसमें रैली हो रही है, बट वो यहां पर दिख नहीं रहा है, बट वो पीछे से छुपा हुआ है और जिसमें भी आप इनडायरेक्ट फायदा ले सकते हो। क्या नाम को गेस कर पाए हो तो कमेंट में बताइएगा, वरना लास्ट में तो मैं बताऊंगा ही बताऊंगा। मैंने आपके लिए एक्सेल पे एक कैलकुलेशन किया है ताकि सबको अच्छे से समझ में आए। टाटा की लिस्टेड कंपनियां जो मेजर शेयर होल्डर हैं tata sons में, उनकी एनालिसिस की, और क्या दिख रहा है कि टाटा केमिकल को मैंने हाईलाइट किया है। कुछ पैटर्न पकड़ में आया, जिस पैटर्न की मैं बात कर रहा हूं वो है मार्केट कैप और होल्डिंग वैल्यू की। टाटा केमिकल को छोड़ के बाकी सारी कंपनियों को अगर आप देखेंगे तो होल्डिंग वैल्यू उनके मार्केट कैप के रिलेशन से 10 से 12% की है, जबकि टाटा केमिकल का अगर मोटा-मोटा राउंड ऑफ करें तो 60% का है। मतलब टाटा केमिकल एक अल्टरनेटिव दिख रहा है tata sons में इन्वेस्टमेंट करने का, जब तक ipo ना आ जाए। बट सिक्के का दूसरा पहलू भूलना नहीं, क्योंकि हेडलाइन देखोगे तो फंस जाओगे, और इसीलिए मैं कहता हूं हम कभी बाय सेल की एडवाइस नहीं देते, हम लर्निंग देते हैं और वो अभी मिलने वाली है। लेकिन सवाल इसी से है, इन्वेस्टमेंट के लिए कंपनी को तो समझना जरूरी है ना, फ्यूचर में क्या ग्रोथ है, क्योंकि अभी न्यूज पे दौरा भागी जो कर ले, अल्टरनेट कंपनी का फंडामेंटल ही गेम करेगा। वो हम कहां से देखेंगे? वो हम देखेंगे टाटा केमिकल का। वैसे तो टाटा केमिकल के बारे में हमने YouTube membership, Telegram, WhatsApp channel, आप जहां भी जुड़े हों हर जगह आप लोगों के साथ लर्निंग शेयर करी, और फाइनली आप देख रहे हो कि धूम मचा ले रंग जमा ले हो गया है 1200 से 1350 तक, क्योंकि चार्ट पैटर्न में मल्टी ईयर ब्रेकआउट की कंप्लीट कहानी दिख रही है, यानी टेक्निकली साउंड है, बट फंडामेंटल क्या है उसके लिए बिजनेस को समझना जरूरी है। तो 1939 में शुरू हुआ। कंपनी बेसिक केमिकल और स्पेशलिटी प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर और एक्सपोर्ट करती है। कंपनी का ग्लोबल एस सोडा में एक स्ट्रॉन्ग मार्केट शेयर है और इंडिया के साथ साथ नॉर्थ अमेरिका, यूरोप और अफ्रीका में एक्सपोर्ट कर रहे हैं। इसलिए कंपनी का अगर हम प्रोडक्ट वाइज रेवेन्यू देखें तो सोडा एस से 52% का रेवेन्यू आता है, और यही है कंपनी के लिए दिक्कत। और कहोगे दिक्कत, भैया दिक्कत है तो दिक्कत बोलेंगे ही। अब यहाँ एक सबसे जरूरी चीज ध्यान देने वाली है, जहां से इनका आधे से ज्यादा बिजनेस आ रहा है वहां फ्यूचर ग्रोथ क्या है, राइट। तो आपके स्क्रीन पर एक चार्ट दिख रहा है कि ग्लोबल मार्केट में सोडा ऐश की डिमांड लास्ट के एक दो साल में काफी डाउन हुई है, जिसकी वजह से सोडा ऐश के प्राइस भी गिरे हैं। और ये टाटा केमिकल के लिए निगेटिव है, क्योंकि 60% का बिजनेस कहां से आ रहा है, वहीं से आ रहा है। और ये इनके फंडामेंटल में साफ दिख रहा है। अगर पी रेशियो को कंपेयर करें तो स्टॉक का पी 19.5 है और इंडस्ट्री का पी 33.3। ये आपको अंडर वैल्यू का साइन दे रहा होगा जो आपके चेहरे पे स्माइल आ रही होगी, लेकिन कहते हैं ना हेडलाइन ना देखो, पेज पलट के देखते हैं। तो इनके पीजी पर जब नजर डालते हो तो वो निगेटिव में है, माइनस ट्वेंटी एट पॉइंट सिक्स। मतलब पता चल रहा है कि कंपनी आने वाले टाइम में प्रॉफिट कमाने में बहुत मेहनत लगने वाली है। अब कहोगे ये कैसे, तो रीजन है सोडा ऐश का। और वहां पर पिछले कुछ क्वार्टर में जब आप जाते हो तो मैंने कहा ना एक चीज जरूर देखा करो, वो है ऑपरेटिंग प्रॉफिट। कुछ देखो ना देखो, ऑपरेटिंग प्रॉफिट जरूर देखो। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट एकदम से गिरा है। मार्च 2023 में प्रॉफिट मार्जिन 22% का था, जो अभी घट के 15% ही बचा है। अब इसका इंपैक्ट क्या हुआ, ईपीएस पे भी दिखा, सत्ताईस रुपए से सीधा छह रुपए बीस पैसे पे आ गया। ईपीएस घटना बुरी बात हुई ना। तो अब एक ओवरऑल समरी बनाए तो टेक्निकल के बेसिस पर काफी super solid strong structure, fundamental में पी रेशियो पर अंडर वैल्यू, लेकिन फ्यूचर एस्पेक्ट्स चैलेंजिंग है।
जो आने वाले टाइम में ध्यान देने वाला है। तो यानी tata sons का जब ipo आएगा, हम डिटेल आपके साथ बनाएंगे। अभी प-, अभी डेढ़ साल का वक्त है, जैसे जैसे जो अपडेट आएगा वो भी बनाएंगे। बट अभी ओवरऑल जो टाटा के शेयर में तेजी हो रही है, तो जिन जिन का उसमें स्टेक है उसमें तेजी हो रही है। टाटा केमिकल में सबसे ज्यादा हो रही है क्योंकि उनका स्टेक सबसे ज्यादा है, लेकिन कंपनी टाटा केमिकल का लॉन्ग रन में कैसे परफॉर्म करेगी, अपने फंडामेंटल के बेसिस पर परफॉर्म करेगी। तो वो फंडामेंटल अभी के टाइम में थोड़े से बुरे हैं, वो कैसे सुधरते हैं वो आगे आने वाले टाइम में दिखेगा। तो जब हमें टेक्निकल पे कुछ अच्छा दिख रहा है तो हम टेक्निकल पे कमाएंगे, बट क्या करेंगे, स्टॉप लॉस लगा के काम करेंगे, बिना स्टॉप लॉस के नहीं करेंगे। ये नहीं कि घोड़ा दौड़ गया, 900 का घोड़ा 1500 पे पहुंच गया, तब बिना जाने समझे मार्केट में न्यूज देखी खरीद लिया, फंस गए, अरे फंस गए फंस गए, ऐसे नहीं होता है। तो यही हमारी समझाने की कोशिश थी, जिसमें मुझे लगता है मैंने सब चीज को कवर कर लिया। लेकिन अब है बोनस का टाइम। टाटा केमिकल में बिना इन्वेस्टमेंट किए भी मैंने कहा था ना कि एक स्टॉक रडार पे पीछे है, वो है रैलीज, क्योंकि रैलीज एक ऐसा शेयर है जिसका कनेक्शन tata chemicals से है। अब उसको कवर करूंगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, बट मैंने नाम बता दिया है रैलीज का, आप उसको चेक कर सकते हो, क्योंकि रैलीज इंडिया में जो आज धमाका आपने, अ, देखा है थर्सडे को, उसके पीछे का कारण टाटा केमिकल से रिलेशन का था। और वहां पर आप एक चीज और देखोगे कि जिस तरीके से टाटा केमिकल में मल्टी ईयर ब्रेकआउट हुआ है, सेम लक्षण क्रम कहां से है, सेम लक्षण क्रम रैलीज इंडिया से भी है। तो दिस इज द पॉइंट जहां पर आप इधर भी नजर डाल सकते हो। तो क्या आप चाहते हो रैलीज इंडिया की वीडियो बनाए तो कमेंट में बताइएगा, लोगों के साथ शेयर करके प्यार दीजिए, मोहब्बत दीजिए। Thank you so much.